देखिए दोस्तों, ये सवाल बयालीस सौ रुपया के देय ऋण को पाँच वर्ष में चुकाने हेतु हमको प्रत्येक किस्त का मूल्य ज्ञात करना है, जिसमें साधारण ब्याज का दर कितना है, दस परसेंट वार्षिक। तो देखिए ये कैसे बनता है। पहले दोस्तों ये समझ लीजिए कि देय ऋण क्या कहलाता है। देय ऋण, मान लीजिए किसी व्यक्ति ने कुछ रुपया उधार लिया होगा किसी से, मान लीजिए पी रुपया उधार लिया होगा, वो पाँच साल में कितना हो गया है, बयालीस सौ। ठीक है, यही बयालीस सौ रुपया क्या है, देय ऋण। पाँच साल बाद देना है बयालीस सौ रुपया, लेकिन वो आदमी चाहता है कि हम इसको किस्त वाइज यानी कि हर एक साल के अंत में रुपया जमा जमा कर करके इसको हम चुकाएं। अगर वो हर एक साल के अंत में नहीं जमा करता है तो उसको पाँच साल के अंत में बयालीस सौ रुपया जमा करना पड़ता, लेकिन वो क्या करेगा, हर साल के अंत में यानी कि किस्त रूप में वो जमा करना चाहता है। ठीक है दोस्तों, तो देखिए अब देखिए दोस्तों, हम मान लेते हैं कि हर एक साल के अंत में वो किस्त के रूप में सौ यूनिट रुपया देता है उस आदमी को, यानी कि जमा करता है। ठीक है दोस्तों, हर एक साल के अंत में सौ यूनिट रुपया जमा करता है। ठीक है, तो जो पहले साल के अंत में सौ यूनिट रुपया जमा कर दिया है दोस्तों, उस पर उसको चार साल ब्याज भी मिल जाएगा, चार साल ब्याज भी मिल जाएगा। कैसे दोस्तों, पहले साल के अंत में सौ यूनिट दिया है तो उससे दूसरे साल के अंत तक एक साल हुआ, और यहाँ से यहाँ तक एक साल हुआ, यहाँ से यहाँ तक एक साल हुआ, यहाँ से यहाँ तक एक साल हुआ, यानी कि पहले साल के अंत में जो सौ यूनिट दिया है उससे चार साल तक उसको ब्याज भी मिल जाएगा। ठीक है, यानी कि उसको सौ यूनिट का चार साल में दस परसेंट के दर से चालीस यूनिट का फायदा हो जाएगा। यानी कि देखिए दोस्तों, पहले साल के अंत में अगर वो सौ यूनिट रुपया जमा कर देता है तो उसको चालीस यूनिट का फायदा हो जाता है, यानी कि चालीस यूनिट रुपया अब उसको कम भी देना कम देना पड़ेगा। वो बयालीस सौ रुपया के कर्ज को चुकाने के लिए चालीस यूनिट रुपया उसको अब कम देना पड़ जाएगा, यही किस्त में फायदा उसको हुआ। ठीक है दोस्तों, तो अब देखिए जो दूसरे साल के अंत में सौ यूनिट दिया है उससे उसको तीन साल का ब्याज मिल जाएगा। देखिए दूसरे साल के अंत से तीसरे साल का अंत एक साल, तीसरे साल के अंत से चौथे साल का अंत एक साल, चौथे साल के अंत से पाँच साल के अंत में एक साल, और पाँच साल के अंत के बाद तो वो पूरा चुका दिया है पैसा। ठीक है, तो दूसरे साल के अंत में जो सौ यूनिट जमा किया है उससे उसको तीन साल ब्याज मिलेगा दस परसेंट के दर से, यानी कि तीस यूनिट। ठीक है दोस्तों, अब जो तीसरे साल के अंत में सौ यूनिट जमा किया है उससे उसको दो साल तक ब्याज मिलेगा, यानी कि सौ यूनिट का दो साल तक दस परसेंट से कितना हो जाएगा, बीस यूनिट। ठीक है, और जो चौथे साल के अंत में जमा किया है उससे उसको एक साल तक ब्याज मिलेगा, यानी कि कितना, सौ यूनिट का एक साल तक दस परसेंट से दस यूनिट। ठीक है दोस्तों, यानी कि इस पर उसको कितना ब्याज मिल गया, चालीस यूनिट, इस पर तीस यूनिट, इस पर बीस यूनिट और इस पर दस यूनिट, और इस पर कुछ उसको ब्याज नहीं मिल पाएगा। क्यों? क्योंकि पांचवा किस्त वो जमा करके दोस्तों पूरा बयालीस सौ रुपया का उधार चुका दिया है। ठीक है, तो इसके लिए तो कुछ समय ही नहीं बना, इसलिए इस पर ब्याज नहीं बन पाएगा। ठीक है, तो अब देखिए देखिए दोस्तों वो पांचों किस्त में कितना रुपया जमा कर दिया है, सौ यूनिट, सौ यूनिट, सौ यूनिट, सौ यूनिट, सौ यूनिट, यानी कि पाँच सौ यूनिट। ठीक है, और उसको ब्याज कितना मिल गया है, चालीस यूनिट, तीस यूनिट, बीस यूनिट, दस यूनिट, यानी कितना हो जाएगा सौ यूनिट। ठीक है, और ये किसके बराबर है, बयालीस सौ। इतना देकर वो ये तो इतना दे दिया है वो किस्त के रूप में, और इतना उसको फायदा हो गया है ब्याज के रूप में। ठीक है दोस्तों, तो ये किसके बराबर हो गया है, बयालीस सौ रुपया के। ठीक है, यानी कि इतना देकर वो बयालीस रुपया के देय ऋण को चुका दे रहा है, यानी कि छह सौ यूनिट बराबर बयालीस सौ, यानी एक यूनिट बराबर कितना हो जाएगा सात, इसलिए सौ यूनिट बराबर सात सौ। ठीक है दोस्तों, यही हमारा आंसर है, यानी कि प्रत्येक किस्त कितने रुपए का है, सात सौ रुपये का। ठीक है दोस्तों, अब देखिए प्रत्येक किस्त सात सौ रुपये का है और पांच किस्त वो दिया है, यानी कि देखिए सात सौ पाँच कितना हो गया, पैंतीस सौ, यानी कि वो पाँच साल में पूरा पैंतीस सौ रुपया देकर बयालीस सौ रुपया के देय ऋण को चुका दिया है दोस्तों। अगर वो किस्त के रूप में पैसा ना देता, एक के बार पाँच साल के अंत में देता तो उसको बयालीस सौ रुपया देना पड़ता, और किस्त के रूप में देने से उसको पैंतीस सौ रुपया ही देना पड़ा, यानी कि सात सौ रुपया का उसको फायदा हो गया। ठीक है दोस्तों, तो किस्त में देने से पैसा यही फायदा होता है। तो हमारा आंसर क्या है, सात सौ। प्रत्येक किस्त कितने का है, सात सौ रुपये का। इसमें आपको कहीं भी कुछ दिक्कत होगा तो कमेंट जरूर कीजिएगा, और वीडियो आपको थोड़ा भी यूजफुल लगा तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन जरूर दबा लीजिएगा दोस्तों। धन्यवाद।